JJP के साथ सरकार ठीक चल रही है आपकी गठबंधन की, और आप एकदम अच्छा सरकार चला रहे हैं, इतना विश्वास है आपको?
JJP का हमारा सरकार का गठबंधन है, ठीक चल रहा है। हमारा कोई पार्टियों का गठबंधन ना कभी पहले था ना अभी हुआ है।
लेकिन आप ही के पार्टी के लोग क्यों कह रहे हैं कि JJP से गठबंधन तोड़ दीजिए तभी फायदा होगा चुनाव में जाने का? चौधरी बीरेंद्र सिंह ने तो धमकी दे डाली है कि अगर नहीं तोड़ा तो वो बीजेपी से बाहर हो जाएंगे।
ये स्टैंड पार्टी का स्टैंड नहीं है, उनका अपना एक स्टैंड है। अब वो किन कारणों से क्यों है उसके बारे में अनुमान आप भी लगा सकते हैं, मैं भी लगा सकता हूँ। जो
लेकिन बीरेंद्र सिंह अगर चले जाते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा बीजेपी में।
अगर हर व्यक्ति का व्यक्ति का अपना महत्व होता है तो चौधरी बीरेंद्र सिंह जी अपनी फॉलोइंग है, ऐसा नहीं कि नहीं है।
लेकिन आप मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल जी और संगठन के भी आदमी रहे हैं हमेशा से, तो आपको लगता है JJP के साथ मिलकर चुनाव लड़ने में फायदा है या नहीं है? बल्कि आप ही के कुछ आसपास के लोग, आपकी पार्टी के नेता इंतजार में कि कब मनोहर लाल जी हटे और उनका नंबर बढ़े, ऐसा क्यों वो सब आपके पीछे लगे हुए हैं?
कि बहुत लोग ऐसे अपना आप दावा पेश कर रहे हैं कि हम मुख्यमंत्री बनेंगे। मैंने कहा कितने हैं? कहने लगे आठ नौ हैं।
और फिर एक दबी जुबान में ये सवाल उठने लगा है कि 2024 का चुनाव अगर जीतना है तो नया चेहरा लाना पड़ेगा।
कि अपने आप को कुछ ज्यादा प्रोजेक्ट करता है तो पार्लियामेंट्री बोर्ड में ये चर्चा चलती है कि ज्यादा प्रोजेक्ट कर रहा है इसको पीछे करो।
मनोहर लाल जी, आप हमेशा बोलते हैं कि आपकी सरकार आने के बाद, बीजेपी की सरकार आने के बाद नौकरियों में ट्रांसपेरेंसी आई है, मेरिट बेस पे मिलती है, ना पर्ची ना खर्ची जो आप लोग बोलते हैं, मेरिट बेस पे। लेकिन हुड्डा हो या विपक्षी पार्टियां, वो तो साफ तौर से कह रहे हैं कि करप्शन डबल हो गया है, बिना पैसे के कोई काम होता ही नहीं है।
कहना चाहिए उनको, क्यों नहीं कहेंगे, विपक्ष में है।
हरियाणा की राजनीति हमेशा से लालों के इर्द गिर्द घूमती रही है, चाहे वो देवीलाल हो, बंसीलाल हो या भजनलाल। अब 2014 से बीजेपी के लाल यानी मनोहर लाल प्रदेश की राजनीति में छाए हुए हैं, मुख्यमंत्री के तौर पर काम कर रहे हैं। बेशक वो तीसरी बार भी 2024 के चुनाव में मुख्यमंत्री यानी कि सरकार बनाने का दावा कर रहे हो, लेकिन उन्हीं के पार्टी के कुछ नेता जब से वो मुख्यमंत्री बने हैं तब से उनके हटने का इंतजार कर रहे हैं। इन्हीं तमाम सवालों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं खुद मनोहर लाल खट्टर जी। मनोहर लाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज तक में।
धन्यवाद अशोक जी।
मनोहर लाल जी, 2024 के चुनाव की, क्योंकि अब तो पूरा चुनावी माहौल है, पहले लोकसभा के चुनाव फिर विधानसभा के चुनाव, क्या 2024 के जो विधानसभा के चुनाव हैं आपके नेतृत्व में ही, लीडरशिप में ही लड़े जाएंगे?
अशोक जी, भारतीय जनता पार्टी है और भारतीय जनता पार्टी में चुनाव किसकी लीडरशिप में लड़ा जाए, किसकी लीडरशिप में न लड़ा जाए, कम से कम स्वयं व्यक्ति अपने बारे में तो नहीं बोल सकता कि पार्टी क्या डिसाइड करेगी। हमारे यहाँ पार्टी जो है वो निर्णय लेती है, पार्लियामेंट्री बोर्ड ये तय करता है। तय करने के बाद कभी चुनाव से पहले घोषणा हो जाती है, कभी चुनाव तक नहीं होती, चुनाव के बाद निर्णय होता है। पार्लियामेंट्री बोर्ड, विधायक दल, ये सब मिलकर के निर्णय करते हैं कि किसके नेतृत्व में आगे जो है चुनाव लड़ा जाएगा या सरकार चलेगी। ये निर्णय कम से कम मेरे अपने बारे में मैं निर्णय करूं, ये हमारे यहाँ सिस्टम में भी नहीं है, इसलिए इसके बारे में तो यही है पार्लियामेंट्री जो निर्णय करेगा।
लेकिन आप जब से मुख्यमंत्री बने 2014 से, तभी से विपक्ष नहीं बल्कि आप ही के कुछ आसपास के लोग, आपकी पार्टी के नेता इंतजार में कि कब मनोहर लाल जी हटे और उनका नंबर बढ़े। ऐसा क्यों वो सब आपके पीछे लगे हुए हैं?
देखिए, ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में आ, किसी के मन में कोई इच्छा जागना, और लोकतंत्र में आखिर कोई काम करता है तो मन में इच्छा रख के करता ही है, आखिर ऐसा तो नहीं कि नहीं करता। कुछ लोग हो सकते हैं कि केवल अपने अपने एक भावना से काम करते हैं, सेवा से, जनता की सेवा करनी है, जो काम जिम्मे लगा करेंगे। लेकिन अधिकांश लोग होते हैं मन में कुछ ना कुछ अच्छा लेके चलते हैं। जैसा मैंने अपने बारे में बताया, ऐसे हर किसी के बारे में मेरा कहना है कि कोई भी यहाँ क्लेम नहीं कर सकता, दावा नहीं कर सकता कि मुझे मुख्यमंत्री बनना है। हाँ, अगर मुख्यमंत्री प्रोजेक्ट करके कोई चुनाव लड़ता है तो हमको उसकी दिक्कत नहीं है, बल्कि लाभ होता है। 2014 में यही प्रश्न आप जैसे लोगों ने मेरे से किया कि बहुत लोग ऐसे अपना आप दावा पेश कर रहे हैं कि हम मुख्यमंत्री बनेंगे। मैंने कहा कितने हैं? कहने लगे 8-9 हैं। मैंने कहा ये 90 क्यों नहीं है? अगर 90 के 90 लोग अपने आप को ये दावा करके कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा और इस कारण से अगर समर्थक, अगर वोटर थोड़ा उसमें समर्थन करने के लिए ज्यादा तैयार हो जाएं तो कम से कम 2-4 सीटों पर बढ़ने के लिए हमको एक और अवसर मिलता है। जितनी पहले सीटें आएंगी और 2 ज्यादा आएंगी, आखिर हर किसी को वहां का वोटर, वहां का समर्थक, वहां का उनका कार्यकर्ता ये कहे कि ये मुख्यमंत्री बनेगा तो इससे सबको अच्छा ही लगता है, दिक्कत नहीं आती है। इसलिए कोई भी कहे कि मुख्यमंत्री बनना है, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। ये निर्णय हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड ही करता है, व्यक्ति अपने आप के बारे में निर्णय नहीं कर सकता।
और फिर एक दबी जुबान में ये सवाल उठने लगा है कि 2024 का चुनाव अगर जीतना है तो नया चेहरा लाना पड़ेगा। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि 2014 में जब आप बने तब भी ये सवाल कई लोगों ने उठाए कि इनका तो कोई एक्सपीरियंस नहीं है, संगठन के आदमी थे, पहली बार चुनाव लड़ा आपने, पहली बार मुख्यमंत्री बने। और फिर वही बात उठने लगी है कि नया चेहरा लाओ तभी तीसरी बार जीतेंगे चुनाव में, तब फायदा होगा। तो क्यों आपके आसपास के लोग, नेता पार्टी के, आप ही को हटवाने में लगे हुए हैं?
देखिए, जो सामने होता है उसी को हटाने में लगेंगे, जो सामने है नहीं उसको हटाने की कौन कोई बात करेगा। आखिर मैंने जैसा बताया कि मन में इच्छा रख करके चलने में कोई दिक्कत नहीं है, और नया चेहरा लाना है या नहीं लाना है ये कम से कम मेरे बारे में मैं नहीं बता सकता। ये पार्लियामेंट्री बोर्ड को निर्णय लेना है, ये हमारी पार्टी तय करेगी कि किसको लाना है किसको नहीं लाना है। चुनाव से पहले तय करना है, चुनाव से बाद तय करना है, और चुनाव भी किसको लड़वाना है किसको नहीं लड़वाना है ये भी पार्लियामेंट्री बोर्ड ही तय करता है। मैंने कभी भी अपनी इच्छा जाहिर नहीं की थी कि मुझे पार्टी का कोई चुनाव लड़ना है। एक 2014 के वर्ष का ही एक दिन था जिस दिन अमित शाह जी उस समय राष्ट्रीय अध्यक्ष होते थे, उन्होंने मुझे बुलाया और मुझे कहा कि आप विधानसभा के चुनाव की तैयारी करो। बोलो कौन कौन सी विधानसभा आप सोचते हैं? मैंने कहा मैंने कभी सोचा ही नहीं। और उन्होंने इतना कह करके मुझे भेज दिया और अगली बार बुलाया तो अल्टीमेटली मैंने भी अपने साथियों से चर्चा की, विचार विमर्श करके और एक पांच छह सीटें मैंने बताई, इन पांच छह सीटों में से जहां से आप कहोगे मैं चुनाव लड़ूंगा और मैं कहीं से भी इनमें से चुनाव जीत सकता हूं। तो अल्टीमेटली पार्टी ने तय किया कि आपको करनाल से चुनाव लड़ना है। इसलिए हमारे यहाँ ये समस्या जो दूसरी पार्टियों में होती है, खास करके कांग्रेस में, क्योंकि कांग्रेस का तो कल्चर ये है और कुछ लोग अंदाजा लगाने वाले यही सोचते हैं कि जैसे कांग्रेस का कल्चर है वैसे शायद भारतीय जनता पार्टी में कल्चर हो। यहाँ तो बल्कि अपने आप को कुछ ज्यादा प्रोजेक्ट करता है तो पार्लियामेंट्री बोर्ड में ये चर्चा चलती है कि ज्यादा प्रोजेक्ट कर रहा है इसको पीछे करो।
यहाँ समर्पण भाव, त्याग की वृत्ति ये ज्यादा काम आती है, बजाय कोई महत्वाकांक्षी बनकर के अपने आप को ज्यादा प्रोजेक्ट करे वो उसका नेगेटिव हो जाता है। ये भारतीय जनता पार्टी का कल्चर है।
JJP के साथ सरकार ठीक चल रही है आपकी गठबंधन की, और आप एकदम अच्छा सरकार चला रहे हैं, इतना विश्वास है आपको?
JJP का हमारा सरकार का गठबंधन है, ठीक चल रहा है। हमारा कोई पार्टियों का गठबंधन ना कभी पहले था ना अभी ये हुआ है, क्योंकि चुनाव से पहले गठबंधन होता है या बाद में होता है। हमारा गठबंधन बाद में हुआ है, क्योंकि वो रिजल्ट आने के बाद जब ये लगा कि आ, हमको दोनों को मिलकर के सरकार चलानी चाहिए तभी तभी सरकार ये चल सकती है, क्योंकि अदरवाइज कांग्रेस भी सामने खड़ी है और वो भी आ, कुल मिलाकर के अच्छी सीटों की संख्या में साथ तीस सीटें लेकर के वो आगे खड़ी है। हम चालीस पर थे, वो तीस पर थे, तो दस सीटों का जो एक अंतर था वो JJP के पास दस थी। तो इस नाते से सरकार में कांग्रेस को दूर रखा जाए, कॉमन गोल JJP का भी था, हमारा भी था, हमने दोनों को मिलकर के सरकार चलाई है। और इस चौटाला परिवार से यानी देवीलाल परिवार से कोई पहली बार हमारा गठबंधन ऐसा नहीं है, ये गठबंधन हमारे पहले भी हुए हैं। पहले वो बड़े पार्टनर होते थे, हम उनको सपोर्ट करते थे, अब हम बड़े पार्टनर हैं, वो हमारे साथ मिलकर के हम सरकार चला रहे हैं। इसलिए सरकार चलाने में कठिनाई नहीं है। आगे पार्टियां क्या निर्णय करती हैं ये विषय जो कि पार्लियामेंट्री बोर्ड बोर्ड तय करता है, पार्लियामेंट्री बोर्ड जो तय करेगा वैसा हम चलेंगे।
लेकिन आप ही के पार्टी के लोग क्यों कह रहे हैं कि JJP से गठबंधन तोड़ दीजिए तभी फायदा होगा चुनाव में जाने का? चौधरी बीरेंद्र सिंह ने तो धमकी दे डाली है कि अगर नहीं तोड़ा तो वो बीजेपी से बाहर हो जाएंगे।
देखिए, हर व्यक्ति का एक पार्टी के नाते एक स्टैंड होता है, एक अपना स्टैंड होता है। ये स्टैंड पार्टी का स्टैंड नहीं है, उनका अपना एक स्टैंड है। अब वो किन कारणों से क्यों है उसके बारे में अनुमान आप भी लगा सकते हैं, मैं भी लगा सकता हूं। लेकिन ये उन्होंने कहा कि हाँ JJP से गठबंधन नहीं रखना चाहिए, इसका पार्टी को लाभ नहीं होगा। अल्टीमेटली ये बात फिर केंद्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड के पास जाएगा, राष्ट्रीय नेतृत्व सोचे, प्रधानमंत्री जी सोचे, गृहमंत्री जी सोचे, पार्टी अध्यक्ष राष्ट्रीय अध्यक्ष सोचे, वो सोच करके जो निर्णय करेंगे वो हमको मंजूर।
लेकिन बीरेंद्र सिंह अगर चले जाते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा बीजेपी में?
ये निर्णय भी पार्टी का पार्लियामेंट्री बोर्ड करेगा।
नहीं, आप क्या सोचते हैं कि उनके रहने से जाने से कुछ फर्क पड़ता है नहीं फर्क पड़ता?
देखिए देखिए जितने लोग ज्यादा होते हैं उतना पार्टी का समर्थन ज्यादा होता ही है। अगर हर व्यक्ति का व्यक्ति का अपना महत्व होता है तो चौधरी वीरेंद्र सिंह जी अपनी फॉलोइंग है, ऐसा नहीं कि नहीं है। तो इस फॉलोइंग को हमको अपने साथ रखना चाहिए, लेकिन वहीं पर निर्णय यही करना होगा कि इस फॉलोइंग को साथ रखना है कि JJP को साथ रखना है, ये निर्णय पार्लियामेंट्री बोर्ड को करना है। और कोई रास्ता अगर ऐसा भी निकलता है कि दोनों को साथ लेकर चलने की बात आएगी तो हम तो उसको पसंद करेंगे, दोनों साथ लेकर के चले।
मतलब हम ये उम्मीद कर सकते हैं 2024 में लोकसभा के चुनाव हो या विधानसभा के चुनाव हो, JJP के साथ आप लोग मिलकर चुनाव लड़ेंगे।
मैंने बताया पार्लियामेंट्री बोर्ड का विषय है, हमारी ओर से अभी इस प्रकार का कोई विषय ना हाँ में ना ना में कहीं नहीं गया और हमने इस पर कोई विचार भी नहीं किया। अभी ये विचार पार्लियामेंट्री बोर्ड में जब कभी विषय आएगा, अभी दूर है, अभी चूंकि पहले तो लोकसभा का चुनाव है, लोकसभा के चुनाव के हिसाब से भी निर्णय करना होगा, लोकसभा का चुनाव समाप्त होगा फिर विधानसभा के हिसाब से चुनाव करना होगा, उससे पहले कई चीजें हैं। बल्कि लोकसभा के चुनाव से पहले राजस्थान का चुनाव आ रहा है और राजस्थान में भी JJP तो अपना क्लेम करती है कि हमको इतनी सीटों पर चुनाव लड़ना है, वो समझौते में लड़ते हैं, अपने आप लड़ते हैं, उसके बाद लोकसभा आएगा, उसके बाद हरियाणा विधानसभा आएगा, इसलिए there is a gap.
लेकिन आप मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल जी और संगठन के भी आदमी रहे हैं हमेशा से, तो आपको लगता है JJP के साथ मिलकर चुनाव लड़ने में फायदा है या नहीं है?
मैंने बताया कि ये चीजें अभी समय से पहले बताना या बोलना ये उचित नहीं होगा, क्योंकि उससे पहले और कई स्टेप्स हैं। उन सब स्टेप्स पर जिन्होंने सोचना है वो मैं नहीं हूं, वो पार्लियामेंट्री बोर्ड दिल्ली जो हमारा केंद्रीय चुनाव है ये उनको सोचना है, वो सोचेंगे, जिस लाइन पर वो चलेंगे। हम अल्टीमेटली अपनी कोई बात कहनी होगी तो लोकसभा के चुनाव के बाद कहेंगे।
नहीं, वो गठबंधन में साथ चले या ना चले वो तो पार्लियामेंट्री बोर्ड डिसाइड करेगा, लेकिन आपको क्या लगता है कि फायदा है उनके साथ रहने में या नहीं है?
मैंने बताया हमारी सरकार इस समय ठीक चल रही है।
लेकिन कुछ लोग तो कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार किया उन्होंने, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। बहुत सारे बीजेपी के नेता ये मुद्दा उठा रहे हैं कि क्यों नहीं कार्रवाई की जा रही उनके खिलाफ, उससे नुकसान हुआ है JJP के सरकार के साथ।
जो जो विषय भ्रष्टाचार जो विषय भ्रष्टाचार के हमारे सामने आते हैं, पुख्ता उसके सबूत होते हैं, वो कोई भी व्यक्ति हो उसके खिलाफ हम कार्रवाई करते हैं, चाहे वो पॉलिटिकल नेता हो, हमारा हो, पराया हो, दूसरा हो, समझौते में हो, ना हो, या कोई अधिकारी हो, कर्मचारी हो, और या फिर जनता में से कोई हो, हमने किसी को भ्रष्टाचार में छोड़ा नहीं है। कितने उदाहरण सामने आपको दिख रहे हैं। इसलिए भ्रष्टाचार पर सख्ती से काम करना ये हमारा काम है, हम कर रहे हैं, आगे भी करेंगे।
दूसरा मनोहर लाल जी, लोकसभा के चुनाव में बीजेपी सब सीटों के चुनाव जीती, लड़ी, JJP क्लेम कर रही है, अपनी तैयारी कर रही है, हर पार्टी को अपना तैयारी करने का अधिकार है, संगठन मजबूत करने का, लेकिन अगर ये क्लेम कर रहे हैं कि विधान लोकसभा के चुनाव में भी उनको सीटें मिलनी चाहिए, तो कैसे पॉसिबल होगा? क्योंकि बीजेपी तो लोकसभा में कहती है कि हम ज्यादा मजबूत हैं, सब सीटें जीती थी, तो क्या JJP के साथ मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो उनको सीटें देने में कोई आपत्ति नहीं होगी लोकसभा में?
मैंने बताया कि ये फिर वही बात है जो मैं पहले कह चुका हूं। अल्टीमेटली लोकसभा के चुनाव का सारा निर्णय केंद्रीय नेतृत्व करेगा, पार्लियामेंट्री बोर्ड करेगा, और उससे पहले राजस्थान का चुनाव का विषय है उसमें निर्णय होगा। वो निर्णय उसके बाद सेकंड स्टेज पर आएगा, जो निर्णय होगा सबको पता लगेगा।
मनोहर जी, एक सवाल हो रहा है कि JJP ये कह रही है कि हमारा मुख्यमंत्री होगा, युवा मुख्यमंत्री चाहिए हरियाणा को, आप लोग समर्थन करो, अपनी रैलीज कर रहे हैं, तो वो तो अपना मुख्यमंत्री बनाने की बात कर रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि चाबी हमारे पास होगी, तो कहीं ना कहीं से बीजेपी के कार्यकर्ता भ्रमित तो नहीं होगा, नुकसान तो नहीं होगा बीजेपी का?
अगर वो अपने घर में बैठ करके प्रधानमंत्री बनने का भी सपना देख ले तो हमारा कार्यकर्ता विचलित नहीं होता है। हर कोई अपने घर में बात कर रहा है, अपने घर में बात करने में तो हर कोई प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री बनते रहते हैं, पहले भी बनते रहे हैं आज तक। सपना लेने में क्या दिक्कत है, सपना सबको लेना चाहिए।
गठबंधन की सरकार ज्यादा सही है या मेजोरिटी वाली सरकार? मतलब जैसे आपने 2014 में सरकार चलाई और अब सरकार चला रहे हैं, तो गठबंधन की सरकार चलाने में ज्यादा मजा आता है या मेजोरिटी की? क्योंकि
देखिए, गठबंधन एक व्यवस्था में यानी मजबूरी की व्यवस्था में ही किया जाता है। आखिर तो अपनी पार्टी की मजबूरी जो मेजोरिटी है वो अपनी पार्टी की मेजोरिटी होती है। हमने पहले मेजोरिटी अपनी थी, हमने सरकार चलाई, हमारी मेजोरिटी नहीं आई तो हमने गठबंधन किया। तो इस नाते से इसमें कहीं कोई ये बिल्कुल एक सर्वविदित सिद्धांत है कि अगर अकेली पार्टी का शासन होता है, मेजोरिटी में आते हैं तो वो ज्यादा अच्छा होता है।
तो ये मजबूरी की सरकार है।
आपको पता ही है, हमारे सीट है चालीस आई, नहीं आई छियालीस। और जब चालीस आई तो चालीस में सरकार बन नहीं सकती। तो ये तो गणित है।
तो आप चाहेंगे कि अगली बार वो तो नतीजे बताएंगे क्या होगा, आप चाहेंगे कि आपको मेजोरिटी मिले, किसी का समर्थन लेने की जरूरत ना पड़े?
ऐसा नहीं होता। मैंने बताया पार्लियामेंट्री बोर्ड फैसला करेगा और कई बार समझौते में भी वोट न बटे, वोट इकट्ठा रहे और उसमें समझौते में चुनाव लड़े जाते हैं। बाद में लड़ने के बाद भी दो स्थितियां पैदा होती हैं, सरकार में शामिल होना ना होना। आखिर हम भी कई बार चौटाला जी के साथ, उनके साथ हम गठबंधन में चुनाव लड़े। 2000 की बात है ये, 2000 में हुए थे चुनाव विधानसभा के, जब चौटाला जी से हम उनतीस सीटों पर हम लड़े, इकसठ सीटों पर वो लड़े, लेकिन सरकार बनते समय हमने बाहर से सपोर्ट किया, हम सरकार में शामिल नहीं हुए।
पर आप चाहेंगे मेजोरिटी मिले आपको, मेजोरिटी की सरकार हो,
मेजोरिटी की इच्छा सबकी है, क्यों नहीं है? हम तो चाहते हैं हमारी मेजोरिटी अगर रहती है तो हमको सरकार चलाने में ज्यादा सुविधा होगी।
ताकि मजबूर मजबूरी की सरकार ना हो। अब सुविधा नहीं उतनी जितना मतलब इंडिपेंडेंट डिसीजन लेने में।
ये तो इंडी, मैंने बताया ना, ये सर्वविदित बात है, ये तो मैं कह रहा हूं ऐसा नहीं है। हर पार्टी जब भी चुनाव लड़ती है उसकी इच्छा होती है उसकी अपनी इंडिपेंडेंट सरकार बने। और आखिर आज JJP भी कह रही है कि उनका मुख्यमंत्री, वो भी चाहते होंगे ना कि वो इंडिपेंडेंटली अपनी सरकार चलाए। वो कभी कहते हैं कि भी अगर हमारे मुख्यमंत्री बनेंगे किसी के साथ गठबंधन करके बनेंगे, गठबंधन तो और किसी के साथ है नहीं।
मनोहर लाल जी, पिछली बार था पचहत्तर पार का नारा और चालीस सीटें आई आपकी, इस बार क्या नारा लेके आप चुनाव में जाएंगे?
हम कभी नारा लेंगे कभी नहीं लेंगे, ये स्ट्रेटेजी का विषय होता है और जो स्ट्रेटेजी होती है वो पब्लिक को नहीं बताई जाती है। उस समय क्या स्ट्रेटेजी बनेगी, will see to it. अभी एक साल से ज्यादा समय है हमारे पास, तेरह महीने बाकी है।
और ये भी विपक्षी कह रहे हैं कि ये पोर्टल की सरकार है, ब्यूरोक्रेसी इसको चला रही है, सिर्फ पोर्टल के सहारे सरकार चल रही है। आप कह रहे हैं कि बहुत अच्छी सरकार चल रही है, अच्छा काम कर रहे हैं, तीसरी बार की भी तैयारी कर रहे हैं।
मैंने इस प्रश्न के उत्तर में पहले भी कहा है कि हमारे आलोचक, हमारे विरोधी, खास करके भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कांग्रेस, ये जितना ज्यादा प्रचार करेगी उतना ही हमको लाभ है। और मैं चाहूंगा कि इस विषय को लगातार विधानसभा के चुनाव तक वो कहते रहे। अगर वो कहते रहेंगे तो वास्तव में जनता महसूस करेगी कि ये क्या हो रहा है। आखिर जनता इस विषय की जो डिबेट है ये पहली बार सुन रही है। और हमने पोर्टल्स बनाए हैं। पहली बात तो कि पोर्टल हमने ही आगे बनाए, उससे पहले बिल्कुल नहीं होते थे, ऐसा नहीं है। हाँ, इतनी बड़ी मात्रा में नहीं थे जितनी बड़ी मात्रा में, चाहे वो केंद्र में मोदी जी की सरकार है चाहे हमारी सरकार है, हमने इस पोर्टल को क्यों बनाया? हमने इसके बहुत से उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य है तो वो ये है कि हम इसके माध्यम से जो चीज टेक्निकली ऊपर से शुरू करते हैं वही नीचे तक पहुंच जाती है। इसमें ह्यूमन इंटरफेस नहीं होता, इसमें इंटरसेप्शन बिल्कुल नहीं इसके अंदर होती है कि कहीं बीच में कोई गड़बड़ हो जाए। अगर सिस्टम खराब होगा तो सारा ही हो जाएगा, चलेगा तो सारा बढ़िया चलेगा। एक बार राजीव गांधी जी ने यह कहा था कि हम ऊपर से सौ पैसा भेजते हैं, नीचे पंद्रह पैसे पहुंचते हैं। आखिर वो क्यों था, बीच में गड़बड़े क्यों होती थी? उसमें हम भी देखते थे बहुत सरकार की योजनाओं के लाभ नीचे से बीच से लोग उठा जाते थे और पता भी नहीं लगता था। बाद में इंक्वायरियां होती थी, बाद में कहते थे यहाँ भ्रष्टाचार हो गया, वहां भ्रष्टाचार हो गया। भ्रष्टाचार को यदि रोकना है तो आज टेक्निक का सहारा लेना बहुत आवश्यक है। और इस टेक्निक के सहारे से जो पोर्टल चले हैं, इसी का परिणाम है कि आज कोई अध्यापक है, ट्रांसफर जहां कराना चाहता है उसका हो जाता है, वरना उनकी गर्दन सब राजनीतिक आदमियों के हाथ में होती थी।
आज अगर मेरिट मिशन के आधार पर मेरिट पर नौकरियां देते तो केवल इस पोर्टल के कारण से ही है। आज किसान को यदि पैसा उसकी फसल का सीधा भेजा जाता है तो बहत्तर हजार करोड़ रुपया किसानों के खाते में इस पोर्टल के माध्यम से भेज सके हैं। आज हर जो बुजुर्ग आदमी है, सत्रह से अठारह लाख बुजुर्गों को इस समय पेंशन मिल रही है, उनकी पेंशन उनके बैंक खाते में जाती है तो सीधी इस पोर्टल के कारण से जाती है, वरना तो बीच में एजेंट होते थे, वही लेके जाते थे, बीच में कड़ियां बनी हुई थी, मर गया आदमी, मृत यानी एक प्रकार से उसका डेथ हो गई है तो भी उसके नाम से पेंशन जा रही है, लोगों की जेब में जा रही है, कहीं पता ही नहीं लगता था। आज हमने अगर साढ़े बारह लाख एक साथ राशन कार्ड बनाए हैं गरीब आदमियों के, तो इस पोर्टल के माध्यम से बने, एक एक आदमी का फार्म ने नहीं भरवाया है। आज अगर एक लाख लोगों को मकान देने के लिए ऑफर की है, उसका रजिस्ट्रेशन हो रहा तो इस पोर्टल के माध्यम से हो रहा है। आज इतनी ज्यादा सुविधाएं सरल पोर्टल पर हमने तीन सौ सड़सठ सेवाएं, योजनाएं ये उसमें डाली हैं। कोई भी व्यक्ति जाता है, अब चंडीगढ़ में भीड़ नहीं लगती, ना मंत्रियों के घर पर, ना मुख्यमंत्री के घर पर, ना कोई एमएलए के घर पर, ना कोई ऑफिस में। फोर्थ फ्लोर भरा होता था, सरकारी काम करने की भी फुर्सत नहीं होती थी, जनता में जाने का तो कोई विषय नहीं होता था, लोग पीछे पीछे दौड़ते थे। हम इन सारे में से बाहर इसलिए निकले कि जनता को सुविधा हो रही है, जनता का पैसा बच रहा है, जनता का समय बच रहा है, ऊहापोह से बाहर निकला है। तो ऐसी जनता को जब सुविधाएं मिल रही हैं, ऑटोमेटिकली अगर सरकार की सेवाओं का लाभ प्रोएक्टिव होकर के हम उसके डोर स्टेप पर पहुंचा रहे हैं तो जनता को इसको सुख मिल रहा है। मैं जनसंवाद के कार्यक्रमों में गया हूं, जनसंवाद के कार्यक्रमों में जितनी योजनाएं पूछी हैं, इन सब योजनाओं का लाभ परिवार पहचान पत्र के माध्यम से जनता को मिल रहा है। और लोग कहते हैं कि हमको इससे बढ़िया सुविधा और चाहिए क्या थी, घर बैठे सारे काम हो रहे हैं।
मनोहर लाल जी, आप हमेशा बोलते हैं कि आपकी सरकार आने के बाद, बीजेपी की सरकार आने के बाद नौकरियों में ट्रांसपेरेंसी आई है, मेरिट बेस पे मिलती है, ना पर्ची ना खर्ची, जो आप लोग बोलते हैं मेरिट बेस पे। लेकिन हुड्डा हो या विपक्षी पार्टियां, वो तो साफ तौर से कह रहे हैं कि करप्शन डबल हो गया है, बिना पैसे के कोई काम होता ही नहीं है।
कहना चाहिए उनको, क्यों नहीं कहेंगे, विपक्ष में है। अगर वो विपक्ष में ये नहीं कहेंगे तो वो क्या कहेंगे कि नहीं नहीं मनोहर लाल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और इनके उसमें बिना भेदभाव के नौकरियां मिल रही हैं, ये सरकार बहुत अच्छी है। क्या मैं अपेक्षा ये करता हूं कि वो ऐसा कहेंगे? वो बिल्कुल नहीं कहेंगे। लेकिन मेरा चैलेंज ये है कि जो वो कहते हैं उसमें से कुछ उदाहरण ला कर दें। अगर डबल कहीं हो गई है रिश्वत, कोई चार उदाहरण हमको दे दें, या ना दें विधानसभा में दे दें। हम उसको अगर उसी समय एक्शन लेकर के अंदर नहीं कराएंगे तो आखिर हम भी तो सरकार का इकबाल रखते हैं।
मनोहर जी, सबसे बड़ा मुद्दा क्या, एक मुद्दा क्या होगा जिसको आप चुनाव में लेकर के जाएंगे कि ये बड़ा मुद्दा है, ये हमने किया नौ सालों में, कौन सा मुद्दा होगा वो?
एक नहीं है, भरमार है मुद्दों की। और कई बार तो मैं सोचने लगता हूं तो इतने मुद्दे आ जाते हैं। हमारे डीपीआर महोदय है, वो भी जब सोचते हैं कि मैं कौन से मुद्दे आगे गिनाऊं कौन से नहीं गिनाऊं, <clears throat> सैकड़ों की संख्या में ऐसे विषय हैं जिनको हम बोलते बोलते दिन और रात निकल जाएंगे। लेकिन हाँ, हम जो काम करते हैं एक परिवार के नाते करते हैं। परिवार में जिस प्रकार का एक एक विचार होता है कि हाँ अपने परिवार के हर सदस्य की जो उसका वेलफेयर, उसका हित, ये करना हमारा काम है, वो करते हैं। हम भेदभाव नहीं करते हैं, हम ट्रांसपेरेंट शासन चलाते हैं, हम भ्रष्टाचार के विरोधी हैं, हम लोगों को परेशानी में से बाहर निकालते हैं, हम टेक्निक का सहारा लेते हैं। हमने लोगों को एक पारदर्शी जो शासन दिया है, लोग भी उससे खुश हैं, हम भी उससे संतुष्ट हैं।
मनोहर लाल जी, हरियाणा में भी आम आदमी पार्टी भी अब कोशिश कर रही है, दावे कर रही है दिल्ली मॉडल को लेकर के। इसी दिल्ली मॉडल को लेकर के वो पंजाब में भी सरकार बनाई, वो हरियाणा में भी क्लेम कर रहे हैं। तो चैलेंज कितना बड़ा है आम आदमी पार्टी आपके लिए?
देखिए, आम आदमी पार्टी पहली बार यहाँ कुछ अंदर घुस रही ऐसा नहीं है। इनको पिछले दो टर्म हो गए, दस साल से इनको आप भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं। दस साल में ये कहीं भी किसी जगह पर कहीं जमानत भी नहीं बचा पाए। इवन लोकल बॉडीज के चुनाव होते हैं उसमें भी कुछ नहीं कर पाए। इनका एक जगह एक चेयरमैन बन गया था हरियाणा में गलती से, वो भी बाद में उनको छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आ गया।
आम आदमी का बढ़ना आपके लिए फायदेमंद है, क्योंकि हमेशा कहा जाता है कांग्रेस का स्पेस लेते हैं वो लोग, आम आदमी पार्टी। तो आप चाहेंगे कि आम आदमी बढ़े या दुश्मन नंबर वन कौन है, आम आदमी पार्टी या कांग्रेस?
ये विश्लेषण, राजनीतिक विश्लेषण अलग अलग लोगों के अलग अलग होते हैं। इस नाते से विश्लेषण करने में कहीं हमको उसका नुकसान हो सकता है, कहीं उसका लाभ हो सकता है। वो किसके वोट बैंक में सेंध मारते हैं ये डिपेंड करता है। वो कहीं शहरी सीट में जाएंगे तो हो सकता है हमारी वोट को भी कहीं लेके जाए, कहीं हो सकता है कांग्रेस के वोट को ले जाए, कहीं हो सकता है लोकदल के वोट को ले जाए। तो इसलिए अलग अलग स्थानों पर अलग अलग प्रतिक्रिया होती है। लेकिन जनता अगर उनको चाहेगी और लोकतंत्र में वो आगे बढ़ते हैं, हमको उसकी कोई आपत्ति नहीं है। आखिर जनता ने हर पार्टी को, हर नेता को अपने एंगल से देखना है और अपने एंगल से देखेंगे तो कम से कम हमें किसी पार्टी से कोई खतरा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की स्पष्ट बहुमत की सरकार केंद्र में तो खैर हमारी दस की दस लोकसभा सीटें आएंगी ही, भारतीय जनता पार्टी की हरियाणा में भी बहुमत सरकार बनेगी, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है। और उसका एक कारण है कि आज पिछले सारे किस्से सब लोगों को ध्यान में है। अगर 2019 की मैं बात करूं, आप एक प्रश्न कर सकते हैं कि 19 में सैंतालीस से 40 रह गई, मैं उसका उत्तर ये दूंगा कि 2019 में भी हम 3 परसेंट वोट ज्यादा लेकर के आए थे। 34 परसेंट वोट हमें मिला था 2014 में और 37 परसेंट वोट मिला 2019 में। अगर उस समय 3 परसेंट वोट बढ़ सकते हैं तो इस समय भी 3 से 5 8 परसेंट अगर हम बढ़ते हैं तो निश्चित रूप से वो गैप भी पूरा होगा और मेजोरिटी में भी आएंगे। और क्योंकि एक पार्टी और ज्यादा परफॉर्म करने वाली आएगी तो अपोजिशन का डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वोट्स अगर ज्यादा होता है तो अल्टीमेटली उसका लाभ सत्ता पक्ष को होगा ही होगा।
नूंह जो हिंसा हुई, घटना हुई, उसको लेकर भी बहुत सारे सवाल उठे सरकार के ऊपर कि ठीक से हैंडल नहीं किया, क्यों अनदेखी की गई, इंटेलिजेंस फेलियर था कहीं पर, प्रायोजित था। चौटाला, अभय चौटाला ने भी कहा, कांग्रेस की तरफ से भी कहा गया कि जानबूझ के ये बीजेपी स्टाइल ऑफ इंसिडेंट है।
देखिए, समाज के अंदर इस प्रकार की घटनाएं इतिहास में बहुत बार हुई है, ऐसा नहीं कि कोई पहली बार घटना हुई है। घटनाएं नहीं होनी चाहिए मानता हूं, लेकिन घटना होती है तो सरकार का फेलियर या सरकार की सफलता इस बात से आंकी जानी चाहिए कि हमने उस समस्या, वो जो प्रॉब्लम खड़ी हुई थी उस समय, उसको कितना जल्दी टैकल किया और कितना जल्दी काबू किया। दो बजे की घटनाएं हैं, पांच बजे के बाद किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं, दो तीन घंटे में सारी कंट्रोल हो गई। और ये घटनाएं हमारे यहाँ समय में पिछले दस साल में भी, आठ नौ साल में भी बहुत बार हुई हैं। हमारी सफलता इसी में हमने इमीडिएटली उसके ऊपर काबू पाया।
पर इंटेलिजेंस फेलियर तो कहीं ना कहीं मानते हैं, इतना सब हथियार लेके लोग पहुंच गए, इतना सब प्लान किया गया, उसके बावजूद पता नहीं चला।
ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। पूरी सावधानी बरती गई थी। हमारे डिप्टी कमिश्नर ने, हमारे एसपी ने सभी ग्रुपों से बैठ के बातचीत भी की थी। दो दिन तीन दिन पहले बातचीत हुई है। होने के बाद सबने उस समय विश्वास दिलाया कि नहीं, किसी प्रकार की कोई गड़बड़ नहीं होगी। लेकिन आखिरी दिन में जिस प्रकार का सोशल मीडिया में एक हाइप क्रिएट किया गया है और उस हाइप क्रिएट करने में एक ग्रुप ने वहां एक पत्थरबाजी शुरू की पुलिस के ऊपर, क्योंकि पहली जो पत्थरबाजी पुलिस के ऊपर हुई है। जब पुलिस के ऊपर हुई है तो उसमें सिचुएशन बिगड़ी है, पुलिस ने फायर किया, पुलिस ने उन लोगों को रोका। आखिर पुलिस तो अपने बचाव में भी फायर तो करेगी। और अल्टीमेटली उसमें से बाद में आगजनी हुई है और आगजनी होने के बाद पूरी घटना में छह लोगों की डेथ हुई, जिसके अंदर दो तो होमगार्ड के ही थे, पुलिस के ही थे, चार लोग और थे। उस चार में भी एक घटना तो गुरुग्राम में हुई है, रिटेलिएशन में हुई। वहां जो घटना हुई उसमें तो तीन लोगों की डेथ हुई है। तो घटना को बहुत जल्दी मैं कहता हूं कि उसको काबू पा लिया गया और नुकसान जो हुआ उसका दुख है, फिर भी उस चीज को काफी बचाव कर लिया गया। वरना तो ऐसी घटनाएं आज से आज तीस साल चालीस साल पहले जब देखते हैं, ऐसी कॉमनल घटनाएं जो होती थी कितने कितने दिन चलती रहती थी, कितनी घटनाएं होती थी साल में। आप मेरठ लगा लीजिए, आप अलीगढ़ लगा लीजिए, आप मुरादाबाद लगा लीजिए, आप दक्षिण में हैदराबाद में घटनाएं होती थी, आप नॉर्थ ईस्ट में घटनाएं होती थी, आप बंगाल में घटनाएं होती थी। कौन से शहरों में ये उस प्रकार की घटनाएं नहीं होती थी। आज मोदी जी के सरकार के समय में ये कह सकता हूं कि पिछले दस साल के अंदर ये घटनाएं नाम मात्र हैं, लेश मात्र नहीं होनी चाहिए, लेकिन उसको भी काबू करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए हमने तुरंत जो एक्शन लिए, ऐसे जो दोषी पाए गए जिनकी फुटेज में हमको मिली गई, जिसमें जो टेलीफोन नंबर्स के जो उनके डंप मिल गए, उसके अंदर तीन सौ से ज्यादा लोग उनको हमने गिरफ्तार भी किया, एफआईआर हुई है और अभी जो है उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही है। जो दोषी होंगे उनको बख्शा नहीं जाएगा।
मनोहर लाल जी, जातीय जनगणना को लेकर भी आजकल बहुत चर्चा है। बिहार सरकार ने जब से जातीय जनगणना करवाई है तब से कई राज्यों में मांग उठ रही है कि वहां भी करवाना चाहिए। तो आप क्या सोचते हैं, ये होनी चाहिए?
हमारे हमारे हरियाणा में कोई मांग नहीं है, क्योंकि ये चीजें क्यों उठती हैं और कहाँ उठती हैं इसका तो मैं विश्लेषण नहीं कर सकता, लेकिन हरियाणा में कम से कम हम ये सोचते हैं कि इस प्रकार की गणना का आधार इसलिए नहीं है कि हमने गरीब परिवारों को सारी सरकारी सुविधाएं, सारी योजनाएं, उनको कैसे अपलिफ्ट करना, अंत्योदय की भावना से उनको आगे बढ़ाना, ये हमने शुरू किया है। और इसके अंदर आप देखिए कि जो योजनाएं यहाँ सरकार में मात्र एक पंद्रह सोलह लाख लोगों को मिलती थी, वो योजनाएं आज इस समय दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार रादर तेईस में, इस समय वो योजनाएं 38 लाख लोगों को मिल रही हैं। 38 लाख लोगों को सरकारी योजनाओं का जब लाभ मिले, चाहे उसमें राशन है, चाहे उसमें आयुष्मान है, चाहे उसमें <clears throat> मकानों की बात है, चाहे उसके अंदर उनकी बेटियों की शादी का विषय है, उनको मकान नवीनीकरण का विषय है, बच्चों की स्कूल की यानी फीस है, या उनके उनके लिए बच्चों के लिए जो स्टाइफंड होता है, जो उनको स्कॉलरशिप मिलते हैं, इतनी बड़ी संख्या को हमने मोर देन 50% उनको पहले से ही कवर कर लिया है। तो हमारे यहाँ जो आरक्षण है वो ओबीसी का बैकवर्ड क्लास का कुल 27% है और हमारे यहाँ एससी का 20% है। 47% आरक्षण होने के बाद भी और एक 10% लोगों को हमने जो गरीब परिवार हैं, जो 1,80,000 से नीचे हैं, उनको सबको उसमें कवर किया है और ये संख्या लगभग 55% से ऊपर पहुंच गई है। तो हमारे यहाँ कोई समस्या नहीं है, किसी प्रकार की राजनीतिक समस्या भी नहीं है, बल्कि हमने तो अभी बिना डिमांड के बीसीए इनको राजनीतिक आरक्षण दिया है 8%, कोई डिमांड नहीं थी। और बल्कि बीसीबी को उनके नेताओं को हमने बात की है कि भाई क्या आरक्षण 8% उनको मिल रहा है तो बीसीबी को भी दिया जाए क्या? सब लोगों ने कहा कि इसका कोई लाभ हमको नहीं है, क्योंकि इस परसेंटेज से तो ज्यादा हमारे लोग वैसे जीत के आते हैं। आरक्षण तब होता है जब किसी को एक रिप्रेजेंटेशन, एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन न मिले। जब एडिक्वेट रिप्रेजेंटेशन मिलना शुरू हो जाता है फिर कोई समाज इस बात की चिंता नहीं करता है। जहां हमको आवश्यकता लगती है हम पीछे नहीं हटते हैं। चाहे राजनीतिक आरक्षण हमने 8% दिया, अभी हमने reservation in promotion 20% group A और बी जो बहुत सालों से डिमांड थी, पहले नहीं देते, हमने वो भी दिया है। हालांकि उसके देने के बाद भी उतनी संख्या पहले से ही है, यानी अगर हम रिजर्वेशन में प्रमोशन जो कर रहे हैं, प्रमोशन में रिजर्वेशन कर रहे हैं, इससे संख्या में कोई एक आध दो का ऊपर नीचे होता है, कोई बड़ा गैप नहीं है अभी भी। लेकिन फिर भी जिस पर कोई लगता है कि नहीं हमारा 20% इंश्योर होना चाहिए, हमने कर दिया।
एक आखिरी सवाल मनोहर लाल जी, ये भी एक चर्चाएं चल रही है कि लोकसभा के साथ ही प्रदेश के चुनाव भी करा दी जाए, तो प्रीपोन किया जाए, तो आप चाहते हैं कि पहले लोकसभा के साथ ही चुनाव कराने से फायदा होगा हरियाणा में?
देखिए, पहली बात तो है कि सैद्धांतिक तौर पर वन नेशन वन इलेक्शन, इसके हम हक में हैं, इसकी फेवर में हैं। मैंने स्टेटमेंट दी थी और इसमें प्रधानमंत्री जी का भी इनिशिएटिव है कि सब लोग मिल करके इस विषय को आगे बढ़ाएं तो देश की बहुत सा पैसा बचेगा, टाइम बचेगा, विकास कार्यों में तेजी आएगी और जनता का भी पैसा बचता है। इलेक्शन के सिस्टम में भी लोग जो इलेक्शन पर बहुत ज्यादा खर्च करते हैं और इसके कारण से कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार के भी थोड़ा सा बढ़ावा मिलता है, क्योंकि लोग उस पैसे को कहीं ना कहीं पूरा करने की भी चेष्टा करते हैं। इन सब चीजों की बचत होगी, इसलिए वन नेशन वन इलेक्शन होना चाहिए। लेकिन चूंकि अभी इसका कोई प्रावधान कॉन्स्टिट्यूशनल मेजर लेना भी बाकी है, तो अगर वो होता है हम उसको सपोर्ट करेंगे। अभी चूंकि उस प्रकार का नहीं है तो अभी केंद्र सरकार अगर मानो पार्लियामेंट्री बोर्ड हमारा तय करता है या चुनाव आयोग की ओर से कोई ऑफर आती है, हम उसके लिए भी तैयार हैं, इकट्ठे हो जाएं। और अगर तैयार वो नहीं होते तो 5 महीने बाद हम अपने चुनाव कराएंगे। हम दोनों तरफ से एक प्रकार से हमको सुविधा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आज चुनाव होते हैं तो हम पार्लियामेंट के साथ चुनाव में जाने के लिए तैयार हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद मनोहर लाल जी हमसे बात करने के लिए। ये थे हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी, जिन्होंने हरियाणा की राजनीति और चुनावों पर खुल करके बातचीत की।